दोस्तो वर्तिका जाने पिछले कुछ समय में डांस में एक बड़ा नाम बना लिया है और अब वो इंडिया के टॉप डांसर्स में गिनी जाती है जी हां वर्तिका का डांस स्टाइल और उसमें एनरजी का लेवल दर्सकों को दिवाना बना देता है वहीं दोस्तो वर्तिका आजकल बहुती ज्यादा चर्चा में है लेकिन दोस्तो इस वार वे अपने डांस को लेकर नहीं बलकि दोस्तो किसी और वजे से चर्चा में है डांसरी लेटी सोज के डांसिंग कवीन कही जाने वाली वर्तिका के साथ ऐसा पहली बार हुआ है वो भी इंडियाज बेस्ट डांसर के फिल हाल चल रहे सीजन 3 में जिहां दोस्तों आपको वतारिंग इंडियाज बेस्ट डांसर सीजन 3 में वर्तिका समेत कुल 8 कोरियोग्राफर्स को बीच सीजन से ही निकाल दिया गया जिसके बाद से ही उनके फैंस बहुती ज़्यादा हतास और निरास हैं वहीं दोस्तों आपको वतारिंग इंडियाज बेस्ट डांसर के अलावा वर्तिका कई डांस रिलेटी सोज में नजर आ चुकी हैं जिनमें D.I.D. सुपर मॉम से डांस पलस सीजन 4, D.I.D. लिटल मास्टर जेसे सोज में वर्तिका की मौजूदगी यादगार और सांदार रह थी है जिँ हां लेकिन दोस्तों इन सबी में वर्तिका को कभीभी सो के बीच सीजन से नहीं निकाला गया यहां तक कि वर्तिका इंडियाज बेस्ट डांसर सीजन 1 और सीजन 2 में फिनाले में WINNERS की KOREOGRAPHER वी रही जी हाँ वहीं इंडियाज बेस्ट डांसर सीजन 3 में उन्हें बीच सो में ही निकाला जाना उनके experience में यह पहली बार है वेशे दोस्तों इंडियाज बेस्ट डांसर सीजन 3 के बीच सीजन से ही वर्ति का समेत बाकी कोरियोग्राफर्स को भार किये जाने पर आपका क्या reaction है एंड थैंक्स पर वोचिंग पर मोर अपडेट से सब्सक्राइब नाउ